नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और भाई आज हमारे सामने है नई वाली Ola S one air और आज जो है ये वाला वीडियो हम इसका ओनरशिप रिव्यू पे बेस होने वाला है और इसके जो ओनर है वो इसको लेके आ चुके हैं और आज हम जो इसका Owner Review आपके साथ में शेयर करेंगे। तो इसके ओनर है हमारे साथ में जुड़ चुके हैं। तो सबसे पहले तो पूजा आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
थैंक यू संजू भाई।
तो पूजा सबसे पहले तो आप हमें ये बताइए कि आपने इसको कब बुक करवाया था, कभी इसकी जो आपको डिलीवरी मिली थी?
मैंने इसको 15 दिसंबर 2023 को ही बुक करवाया था। ये लगभग मुझे 20 दिसंबर 2023 को मिल गई।
अच्छा, मतलब पाँच दिन में आपको इसकी डिलीवरी मिल गई थी। ऑन रोड प्राइस इसकी कितनी पड़ी थी आपके?
इसकी ऑन रोड प्राइस है एक लाख बत्तीस हज़ार।
एक लाख बत्तीस हज़ार में आपके ऑन रोड पड़ा है। तो आप मुझे ये बताइए कि इसके अलावा आपने जो है और भी कंपनी के स्कूटर देखे होंगे, तो आपने ओला एस वन एयर लेने का ही डिसीजन क्यों लिया?
मेरा डिसीज़न नहीं था ओला एस वन लेने का, मेरा डिसीज़न इलेक्ट्रिक बाइक पसंद थी मुझे।
अच्छा। अच्छा, आपको बाइक लेनी थी, फिर ये कैसे ले लिया आपने?
ये मतलब फैमिली चॉइस थी और ये जैसे यूज़ के तरीके से देखें तो यूजुअल भी काफ़ी अच्छी है।
हाँ ये तो है, अगर आप स्कूटर लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहता है फैमिली में। और आप तो लड़की हैं, वैसे आप सही कह रहे हैं, आपकी पर्सनैलिटी को देखते हुए तो आप पे बाइक ही सूट करती है। <laughs> बिल्कुल ये तो है। अच्छा, तो आप मुझे ये बताइए कि अपने आपने जो इसे अब तक कितने किलोमीटर चला लिया है?
मैंने इसको लगभग 170 से 175 किलोमीटर चला लिया है।
अच्छा, 170 किलोमीटर चला लिया है। तो आपको कोई प्रॉब्लम लगी इसके अंदर?
हाँ प्रॉब्लम की अगर बात करूँ तो इसकी जो डिस्प्ले है ना वो काफ़ी लैग करती है।
हाँ ये तो है भाई, ओला के अंदर ये तो सबका ही जो है रिव्यू रहता है कि भाई ओला का जो है सिस्टम काफ़ी ज़्यादा लैग करता है, इसका सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा लैग करता है।
जैसे
तो आपको क्या प्रॉब्लम दे रहा है ये बताइए आप।
मैं जैसे मैं तो फ़ोन से भी अगर लॉक हो जाती है खोल लूँ, लेकिन जैसे अगर पापा वगैरह के पास हो स्कूटी तो तब ज़्यादा प्रॉब्लम करती है।
अच्छा, आपने अपने फ़ोन में कनेक्ट कर रखा है तो फिर वो दूसरों को दिक्कत आती है। तो वैसे तो ओला ओला के अंदर ही ऑप्शन आता है कि आप किसी और को भी शेयर कर सकते हैं, तो वो भी आप एक बार ज़रूर देखना।
दूसरे जैसे भाई वगैरह लेके जाएगा। हाँ उसके बारे में मुझे पता नहीं, वो आप मुझे ज़रूर बताएँ।
ठीक है पूजा, वो मैं आपको लास्ट में जो है बता दूंगा कि आप कैसे जो है किसी और को भी जो है एक्सेस दे सकते हैं।
प्रॉब्लम ये है जैसे ये ब्रेक वाली,
ब्रेक में क्या दिक्कत आ रही है?
ब्रेक में जैसे मतलब स्टार्ट हो गई ना स्कूटी, मतलब ये ब्रेक है ना यहाँ पे अटक जाता है ना, तो इसको वापस पूरा हाँ।
हाँ हाँ हाँ, मतलब उसको पूरा आगे छोड़ना पड़ता है वो थोड़ा सा मतलब ये है बिल्कुल ये प्रॉब्लम और भी स्कूटर जो जिन्होंने लिया उनके पास भी आ रही थी। और मुझे आप ये बताइए कि आपका जो है इलेक्ट्रिक लेने का ही डिसीजन क्यों बना, मतलब आपने ओला एस वन एयर ही क्यों ली इलेक्ट्रिक?
सबसे पहले तो मेरा रीज़न इसलिए बना है कि मेरी डेली की रनिंग थी वो तीस चालीस किलोमीटर थी और मैं स्पोर्ट्स बैकग्राउंड से हूँ तो डेली का अप डाउन हो जाता है इतना तो।
अच्छा अच्छा अच्छा, आपका अप डाउन ज़्यादा था तो फिर आपने इलेक्ट्रिक पे मूव पे। इससे पहले आप जो है पेट्रोल की कौन सी बाइक या स्कूटी यूज़ करते थे?
इससे पहले मैं स्प्लेंडर चलाती थी, मेरे पास खुद स्कूटी थी होंडा की, तो वो मतलब मंथली बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता था उसका।
अच्छा अच्छा, स्कूटी आपकी जो पहले पेट्रोल वाली थी माइलेज में कैसे क्या?
वो उसका माइलेज बहुत कम था, इससे अच्छा तो रॉयल एनफील्ड का भी बहुत ज़्यादा मिल जाता है।
अच्छा ऐसा है क्या? हाँ मतलब ये तो है यार, अगर आप एक्टिवा की भी बात करें ना तो एक्टिवा के अंदर भी आपको माइलेज बहुत कम मिलता है, नई नहीं होती है तो आपको जो है लगभग पैंतालीस पचास पर लीटर किलोमीटर का जो है माइलेज मिल जाता है। बट जैसे जैसे थोड़ी पुरानी होती है तो ऑब्वियसली बात है उसमें माइलेज बहुत कम हो जाता है।
और वैसे आज का ज़माना भी इलेक्ट्रिक का ही है, तो मैंने सोचा क्यों नहीं अपन भी इलेक्ट्रिक ही ले लेते हैं।
अच्छा, फिर आप इलेक्ट्रिक पे आ गए, चलो बहुत बढ़िया।
और कंपनी को इसमें चाबी वगैरह देनी चाहिए थी, क्या है ये सिस्टम प्रॉब्लम करता है।
अच्छा आपको प्रॉब्लम करता है आपको ही नहीं, ये सबको ही प्रॉब्लम कर रहा है। फिर भी जो है भाई इसको जो है कम, मतलब सबसे ज़्यादा बिकने वाला ये इलेक्ट्रिक स्कूटर है। और पूजा, आप मुझे ये बताइए कि इसके अंदर आपको सबसे अच्छा क्या लगा?
सबसे अच्छा तो इसमें मुझे इसका बूट स्पेस है वो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि हम लड़कियों का बहुत ज़्यादा सामान रहता है।
अच्छा। हाँ भाई, बूट स्पेस तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है।
जैसे आप देखो इसके अंदर
अच्छा भाई, आपने तो बहुत सारा सामान रख रखा है। हाँ लड़कियाँ तो वैसे भी बहुत सामान रखती हैं तो उनके लिए काफ़ी सही है।
हाँ सामान भी बहुत ज़्यादा हम्म, सर्दी के कपड़े वगैरह
देखो भाई, इन्होंने जो है, ये देखो यहाँ पे हेलमेट, सर्दी के सारे कपड़े भरे पड़े हैं। इधर देखो इनके दुपट्टे वगैरह और चार्जर वगैरह भी सब इसी के अंदर।
और चार्जर भी इसके अंदर।
हाँ तो भाई ये तो है, सामान देखो इसमें कितना भर भर के आ सकता है। तो ये तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है ओला का। और पूजा, इसके अलावा और क्या अच्छा लगा आपको?
इसके अलावा इसमें म्यूज़िक सिस्टम है जो बहुत अच्छा लगा।
अच्छा ये भी आप सुनते हो म्यूज़िक मतलब चल, चलाते हुए?
हाँ चलाते टाइम कभी मूड हो तो सुन लेते हैं।
अच्छा कभी चिल करना हो तो चालू कर सकते हो, है ना? और पूजा ओवरऑल आप मुझे ये बताइए कि इसमें अच्छा और बुरा क्या लगा आपको?
पूरा तो ये है, इसका सॉफ्टवेयर है वो बहुत लैग करता है मतलब मेरे लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पापा वगैरह लेके जाए तो उस टाइम उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है।
अच्छा उनको दिक्कत आती है, अटक जाता है तो फिर वो उनके लिए थोड़ा इरिटेटिंग हो जाता है।
और बेनिफिट इसके ये हैं कि मतलब कभी भी मतलब उठाओ स्कूटी, पासवर्ड लगाओ और चलो।
और आप अच्छा पेट्रोल की आपको अब टेंशन नहीं है पहले की तरह, है ना? तो मतलब ये नहीं है कि आप अगर जेब में पैसा भी नहीं है तो उठा के <laughs> लेके चले जाओ, है ना? हाँ।
चार्जिंग वगैरह है वो साथ रखते हैं।
और पूजा, मुझे ये बताइए कि लड़कियों के लिए क्या इलेक्ट्रिक बेस्ट है या नहीं, आप मुझे इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
हाँ लड़कियों के यूज़ के हिसाब से तो ये इलेक्ट्रिक बेस्ट है, क्योंकि मतलब अगर डेली की जिनकी रनिंग ज़्यादा हो तो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है इलेक्ट्रिक।
और पूजा, अगर इसके लुक वगैरह की बात करें तो भाई काफी लोगों को ओला का जो लुक है वो पसंद नहीं आता, तो इस बारे में, इसके लुक के बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे?
हाँ बस नई चीज़ें हैं वो तो थोड़ा अजीब लगेगी लोगों को, लेकिन वैसे देखा जाए ओवरऑल तो मतलब ये मॉडर्न लुक है।
अच्छा अच्छा। हाँ ये तो है भाई, मॉडर्न लुक है, काफी फ्यूचरिस्टिक सा यहाँ पे रोबोटिक सा लुक यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो था पूजा का ओला एस वन ईयर के लिए रिव्यू आज का हमारा। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं और ऐसा और सब बहुत सारे रिव्यूज आपको देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और पूजा आप भी सबसे बोल दीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चैनल को सब्सक्राइब कर ले।
तो thank you so much Pooja हमारे साथ में अपना रिव्यू शेयर करने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।